नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल Edutuber Dev पर। तो दोस्तों, एक समिति बनाई गई थी माननीय मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी के द्वारा, जिसमें जो भर्तियां अटक रही हैं अपने Rajasthan में और एक तरीके से हब ही बन गया कि Rajasthan की भर्तियां जो हैं, आप तैयारी चाहे कितनी कर लो, भर्तियां अटकेंगी और आप चाहे सेलेक्ट भी हो जाओ लेकिन आपको ज्वाइनिंग तक बहुत समय लगेगा। तो उन सारी चीज़ों से निकलने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी ने ये समिति बनाई। अब समिति ने क्या क्या रीज़न माने हैं कि ये भर्तियाँ अटकती क्यों हैं, तो इसके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, प्रश्न विवाद भी भर्तियाँ अटकने की बड़ी वजह है। राज्य में भर्ती प्रक्रिया के सुदृढ़ीकरण और इसमें सुधार के लिए सरकार की ओर से गठित समिति का मानना है कि भर्ती परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों को लेकर उठने वाले विवाद भी भर्ती प्रक्रिया के अटकने की एक बड़ी वजह है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को सोमवार को सीएम निवास पर समिति के अध्यक्ष और Rajasthan लोक सेवा आयोग के पूर्व चेयरमैन एम एल कुमावत ने रिपोर्ट दी है, जिसमें गहलोत के ही निर्देश पर गत दस अप्रैल को ये समिति जो है गठित की गई थी। जानकारी की माने तो रिपोर्ट में समिति ने भर्तियों के अटकने के कारण के साथ वे सुझाव भी दिए हैं, जिससे ऐसी प्रक्रियाएं समय पर पूरी हो सकें। नकल और पेपर लीक जैसी घटनाओं को रोकने के उपाय जो कि अपने RSMSSB की बहुत सारी भर्तियों में होता है, समान पात्रता परीक्षा तथा भर्ती प्रक्रिया में न्यायिक विवादों को उत्पन्न होने से रोकने के संबंध में जो है सुझाव दिए गए। अब देखिए क्या क्या रीज़न माने गए हैं कि इस कारण से ये भर्तियां अटकती है और सुझाव क्या दिए गए हैं कि ये भर्तियां ना अटके। तो सबसे पहली बात है कि भर्ती परीक्षा में प्रश्न विवाद होते हैं। एक मैं छोटा सा एग्जाम्पल बताऊं तो आपको तकरीबन डेढ़ साल पहले फर्स्ट ग्रेड 2018 का एग्ज़ाम हुआ था 2020 के जनवरी महीने में। तो उसमें दोस्तों इतिहास का ही एक पेपर था, अगर मैं गलत नहीं हूँ, जिसमें एक प्रश्न का उत्तर, जो प्रश्न दोस्तों क्या था कि महाराणा प्रताप के जो है घोड़े का नाम क्या है। तो बचपन से ही हम पढ़ते आ रहे हैं कि चेतक घोड़े का नाम है। और जो है दोस्तों ये चीज़ें तो अब सभी को पता है, लेकिन उसमें थोड़ा सा अलग ही मैटर दिया गया तो है उसमें दोस्तों जो है जो हाथी का नाम था वो घोड़े का नाम बता दिया गया। तो आप समझिए कि इतनी छोटी सी चीज़ है वो भी अगर गलत हो जाए, वो भी फर्स्ट ग्रेड जैसे मैं समझता हूँ कि एक स्कूल टीचर का सबसे बड़ा जो एग्ज़ाम होता है उसमें ये चीज़ गलत हो जाए तो आप समझ सकते हो कि इसमें कितना बड़ा फॉल्ट है, ये जो प्रश्न विवाद हैं वो कितने बड़े हैं। खैर बाद में उसको ठीक कर दिया गया, लेकिन ये छोटी छोटी चीज़ें भी ध्यान रखनी चाहिए। बहुत बड़े बड़े प्रोफेसर बैठते हैं इस पेपर को बनाने के लिए, हालांकि ज़्यादा लोगों की टीम नहीं होती, उसमें एक या दो ही पर्सन होते हैं जब भी पेपर बनाए जाते हैं, क्योंकि जितने ज़्यादा लोग उतनी फिर पेपर की जो प्रिवेसी है वो फिर रह नहीं पाती। तो जो भी है, खैर एक मैं समझता हूँ कि एक बारहवीं पास अभ्यर्थी कोई बिठा दो आप तो भी वो एटलीस्ट इससे अच्छा पेपर बना देगा। दोस्तों दूसरी बात है भर्ती कैलेंडर की, जो इससे कड़ाई के से पालना होनी चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि यूपीएससी कैलेंडर जारी करता है जिसमें पता चलता है कि इस साल कौन-कौन से एग्ज़ाम जो है अपने होने वाले हैं। हालांकि कोविड के कारण उन कैलेंडर की भी अब थोड़ी सी विश्वसनीयता कम हो गई, क्योंकि आपको पता है कि कोविड के कारण बहुत सारी चीज़ें पोस्टपोन हो रही हैं और अभी भी होंगी, तीसरी लहर की आहट भी हमारे सामने है, तो वो एक अलग चीज़ है। लेकिन उसके अलावा देखें तो भर्ती कैलेंडर काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, अभ्यर्थी उसके अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कर सकते हैं जो कि अपने राजस्थान में नहीं है। तीसरी बात है विभागीय ढिलाई, खाली पदों की जानकारी भर्ती एजेंसियों को समय पर मिले। अपने कार्मिक विभाग है वो जानकारियाँ देता है तो दो से तीन चार महीनों तक का समय लगा देता है। फरवरी 2021 में अपडेट आई थी कि अब जो है सूचना मांगी गई है आरपीएससी के द्वारा कार्मिक विभाग से, लेकिन कार्मिक विभाग ने टाइम पे सूचना नहीं दी, इसीलिए जुलाई में जाके आरएस 2021 का नोटिफिकेशन आया। कितने पद खाली है वो जानकारी लेने की बात कर रहा हूँ, तो ये समय पर मिलनी चाहिए। इसके अलावा नियम और पाठ्यक्रम भी अच्छे होने चाहिए। अब नियमों की ही अगर बात करें तो आर एस 2021 का ही ले लो आप, कल फॉर्म स्टार्ट होने थे लेकिन नहीं हो पाए। इसके पीछे रीज़न क्या था, नोटिफिकेशन में उन्होंने एक चेंज कर दिया कि अब जो बाकी राज्य हैं अपने ऑल ओवर इंडिया के, उनके जो पूर्व सैनिक हैं यानी कि जो रिटायरमेंट फौजी जो हैं वो भी फॉर्म भर सकते हैं राजस्थान के आर एस 2021 में। तो ये विवाद हो गया। अब ये विवाद अगर नहीं होता तो फॉर्म चालू होते और आर एस 2021 अभी तक निर्विवादित रूप से आगे बढ़ रही होती, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। अब जो है दोस्तों अगली बात करें तो फिर आक्षेप है, तो आयोग आक्षेप लगाए तो सात दिन में विभाग इसकी पूर्ति करे। तो जो भी मैटर है, जो भी कोई विवाद है, कोई प्रश्न है, तो उसका जो जिस विभाग से उत्तर मांगा जाता है वो टाइम टू टाइम अगर दे दे तो फिर ये भर्तियां जो है टाइम टू टाइम जो है संपन्न हो सकती हैं। तो ऐसे कुछ दोस्तों सुझाव दिए गए हैं और आपके हिसाब से क्या सुझाव हो सकते हैं या क्या समस्याएं हो सकती हैं कि अपने राजस्थान में भर्तियां लेट होती हैं, अटकती हैं, दो दो चार चार पाँच पाँच साल तक अटक जाती हैं, ज्वाइनिंग्स नहीं मिलती, एग्ज़ाम्स नहीं होते, एग्ज़ाम होते हैं रिजल्ट नहीं आ पाता, फिर ज्वाइनिंग तक अटकती है, डीवी नहीं हो पाता टाइम पे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। तो इन सभी के लिए क्या रीज़न है और उन रीज़न के जो है सॉल्यूशंस क्या क्या हैं, जो है आपके सुझाव ऑल ओवर क्या हैं, वो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। बाकी दोस्तों जो भी अपडेट आएगी अपने आरपीएससी या RSMSSB या कोई सी भी सरकारी भर्ती से संबंधित जानकारियाँ तो मैं आप तक पहुँचा दूंगा वीडियोज़ और कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।